और अगली खबर भी उत्तर प्रदेशे यहाँ पर सियासी घमसान जारी है वहीं यूपी सरकार को लाउड स्पीकर पर इलाबाद हाई कोट से फटकार लगी है जिसके बाद यूपी पुलिस आक्शन की तैयारी में है जहां हर धार्मी कस्थल पर बजने वाले लाउड स्पीक पर लगेगी लगाम धार्मिक स्थलों से हटेंगे लाउड स्पीकर हाई कोट के आदेश के बाद एक्शन में पुलिस मंदिर मस्जित गुरुद्वारा चर्ट अब यूपी में कहीं पर भी आपको लाउड स्पीकर बज़ते नहीं दिखेंगे नाहीं किसी धार्मिक करक्र में और नाहीं किसी पूजास्थल में बिना इजाज़त लाउड स्पीकर बजाने पर अब पूरी तरह से रोक लगा दी गई है जिसका आदेश यूपी के सभी जिलों के कप्तानों को दे दिया गया है और पोलिस इस पर सक्त कारवाई करने की तैयारी कर रही है इलहाबाद हाई कोट ने यूपी सरकार से सवाल किया था कि लाउड स्पीकर बैन के बावजूद कैसे बज रही है जिसके बाद आई जी लखनओ ने सारे कप्तानों को लाउड स्पीकर पर लगाम लगाने का आदेश जारी किया है जिसमें बिना इजाज़त लाउड स्पी अंदेखी की जा रही है कोट ने पूछा दोहनी प्रदूशन नियम 2000 को प्रदेश में सकती से लाउड स्पीकर लिखेत अनुमती के बाद लगाये ज़िन नहीं तो उन्हें हटाने के लिए क्या कारवाई की गई जिन अधिकारियों पर बिना अनुमती के लाउड स्पीकर का प्रियोग रोकने की जिम्यदारी थी उन पर क्या कारवाई हुई नियम को सकती से लागू ना कराने वाले अधिकारियों का क्या उत्तरदाय तो तै किया गया मंदिरों, मस्जिदों और अन्यधार में इस्थलों पर बिना अनुमती के कितने लाउड स्पीकर लगे हैं, कितने उतारे गई हैं समहरों या जुलूसों में तेज आवाज वाले लाउड स्पीकरों के इस्तमाल पर क्या कारवाई की गई कोटने दोनों अधिकारियों से ये सारी सूचनाएं व्यक्तिकत हलव नामी में एक फरवनीतत पेश करने का आदेश दिया है सूचना ना देने पर खुद हाजिर होने को कहा है साफ है सरकार और पुलिस दोनों पर अब लावट श्पिकरों के खलाब कारवाई करने का दबाव है जिसे हटाने के लिए यूपी पुलिस से कमर कसली है शिवेंदर श्रिवास्ताव लखनव आज तक झाल